दोस्तों, आज मैं आपको चार बहुओं का एक टीवी कहानी सुना रही हूँ।
आज तो बिग बॉस का फिनाले है, मुझे तो बेसब्री से इंतज़ार है उसका। नहीं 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 नहीं, आज मेरे सीरियल का बड़ा ही तगड़ा एपिसोड आने वाला है, मैं तो वो देखूँगी। नहीं, आज इंडिया पाकिस्तान का मैच है, मैं वो देखूँगी। नहीं, आज मेरी फेवरेट मूवी आने वाली है, मैं तो वही देखूँगी। उन चारों में टीवी को देखने को लेकर जंग छिड़ गई और उनकी आवाज़ सुनकर उनकी सास सरला वहाँ आ गई। अरे बस भी करो तुम चारों, शर्म नाम की तो चीज़ ही नहीं है तुम में, हर वक्त टीवी के लिए लड़ती रहती हो। अब तुम चारों में से कोई टीवी नहीं देखेगा, मेरा सत्संग का प्रोग्राम आने वाला है, आज तो मैं वही देखूँगी। इधर दो टीवी का रिमोट और तुम सब जाकर काम पर लग जाओ। सरला उनसे रिमोट ले लेती है और अपनी पसंद का टीवी देखने बैठ जाती है।
कुछ देर बाद।
अगर उस दिन तुम मुझे इंडिया पाकिस्तान का मैच देखने देती तो तुम्हारा क्या ही जाता? तुम लोगों के बकवास सीरियल तो रोज ही आते हैं। हाँ, और मेरा जो बिग बॉस का फिनाले छूट गया वो, और पायल जो तुम ये बार बार मैच देखने की बात कहती हो, तुम्हें पता भी है एक ओवर में कितनी बॉल होती है? अरे तुम सब चुप भी हो जाओ, नहीं तो माँ जी हमें इस रसोई से भी बाहर निकाल देगी। इसीलिए तो कहती हूँ ये सब बकवास की चीज़ें छोड़कर कॉमेडी वाली चीज़ें देखा करो, इससे लड़ाइयाँ कम होंगी सब में। अरे तो अपना घर कौन सा किसी कॉमेडी शो से कम है, यहाँ की कहानी देख लिया करो। <laughs> चारों इस बात पर हंसने लगी। बाहर हॉल में बैठी सरला ने उनसे कहा, अरे अब किस बात पर हंस रही हो, जल्दी जल्दी खाना बनाओ। इनका भी कुछ समझ नहीं आता, कब हंसने लगती हैं और कब लड़ने लगती हैं।
ऐसे ही शर्मा परिवार के बहुओं की कहानी चल रही थी।
एक दिन उनकी सास उनसे, तुम चारों की चारों कान खोलकर सुन लो, कल तुम्हारी मौसी सास और मौसा ससुर जी आ रहे हैं, उनके सामने तुम चारों बिल्कुल झगड़ा नहीं करोगी और ना ही इस बारे में बात करोगी। माँ जी मैं तो बस कभी कभार मैच ही देखती हूँ, नहीं तो मैं कहाँ टीवी देखती हूँ। हाँ तो हम भी तो कभी कभार ही अपनी मर्ज़ी का देख पाते हैं। हाँ, झूठी तो तुम एक नंबर की हो, टीवी ऑन हुआ नहीं कि तुम जिन की तरह प्रकट हो जाती हो। हाँ एक बस मैं ही हूँ जो किसी के हाथ से रिमोट नहीं लेती। और झूठ मत बोल, तू ही है जो सबसे पहले नागिन बनकर टीवी के सामने कुंडली मारकर बैठ जाती है। ऐसे बहुत देर तक उन चारों की बहस चलती रहती है। इनकी लड़ाई सुलझाते सुलझाते एक दिन मैं ही इस दुनिया से न सुलझ जाऊँ, कुछ नहीं हो सकता इन सब का।
अगले ही दिन उसके बहन और जीजा जी उनके घर आते हैं।
अरे वाह सरला, तूने घर तो बड़े ही अच्छे से सजा रखा है। अरे ये सब तो मेरी बहुओं का कमाल है, वही सब साफ़ सफ़ाई रखती हैं। अच्छा वैसे है कहाँ तेरी चारों बहुएँ? रसोई में होंगी और कहाँ जाएँगी, अभी बुलाती हूँ। अरे पायल, टीना, अनुराधा, रूपाली, जल्दी बाहर आओ, देखो मौसी आई है। सास की आवाज़ सुनकर चारों बहुएँ बाहर आई और अपनी मौसी सास और ससुर के पांव छूती हैं। वाह वाह, कितनी संस्कारी बहुएँ हैं, रूप गुण संस्कार सभी गुण हैं इनमें। हाँ वो तो अभी टीवी चलने दो, तब सारे संस्कार बाहर आ जाएँगे। तुमने ज़रूर कोई पुण्य किए होंगे जो इतनी सुशील और अच्छी बहुएँ तुम्हें मिली हैं। वो
वो दोनों बातें कर ही रही थी कि तभी अनुराधा वहाँ आती है।
माँ जी, मौसी जी, मौसा जी चलिए, सब खाना खा लीजिए, खाना तैयार है। खाना खाकर मौसी और सासू माँ टहलने चली जाती है और मौसा जी बैठकर टीवी देखते हैं। तभी मौके का फ़ायदा उठाकर पायल वहाँ आती है। मौसा जी, ये आप न्यूज़ क्यों देख रहे हो? इसमें तो पूरा दिन एक ही खबर बार बार अलग अलग तरीके से सुनाते रहते हैं। वैसे आजकल टेस्ट मैच शुरू होने वाले हैं, वो लगा दीजिए ना। मनोहर चैनल बदल देता है। कुछ देर बाद टीना वहाँ आती है। अरे, क्या फालतू का मैच देख रहे हैं आप? वो स्टार प्लस पर जो नाटक आ रहा है ना, वो चला दीजिए ना। उसमें मेरा पसंदीदा नाटक आने वाला है। आप वो लगा दो, उसमें आज बहू घर से भाग जाएगी। मनोहर एक बार फिर चैनल बदल देता है, लेकिन पायल का मुँह बन जाता है। तभी वहाँ रूपाली आ जाती है। अरे, ये सब तो बेकार का नाटक है। आप ना मौसा जी वो रियलिटी शो लगा दीजिए। मनोहर एक बार फिर चैनल बदल देता है। तभी अनुराधा आती है। मौसा जी, आज वो फ़िल्म आने वाली थी सलमान की। वो लगा दीजिए ना। मनोहर एक बार फिर चैनल बदलता है। मौसा जी, ये सब छोड़िए और आप मेरा सीरियल चला दीजिए ना। नहीं मैच, नहीं रियलिटी शो, नहीं फ़िल्म। इस तरह से उन चारों में फिर से लड़ाई शुरू हो जाती है। मनोहर उन्हें चुप करवाने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन वो उसकी बात नहीं सुनती। उन बहुओं की आवाज़ बाहर तक आती है और सरला के कानों में पड़ती है। हे भगवान, लगता है एक बार फिर घमासान छिड़ गया। कैसा घमासान? सरला और मौसी दौड़ती हुई घर की ओर पहुँचती है। हे राम, क्या है ये सब? यही तो इन चारों की सबसे बड़ी कमज़ोरी है, ये टीवी। वैसे ये चारों बहुत अच्छी हैं, लेकिन टीवी में अपनी पसंद की चीज़ देखने के लिए चारों पागल हैं। अरे तो तुम इन चारों के लिए अलग अलग टीवी क्यों नहीं लगवा देती? मेरे बेटे अशोक से कह के मैं चार टीवी का इंतज़ाम करवा देती हूँ। तेरा बहुत बहुत शुक्रिया, उसको बोलना बिल साथ में भेजे, बेटों से कहकर अकाउंट में डलवा दूँगी।
फिर मौसी मौसा अपने घर चले जाते हैं।
और इधर अब चारों बहुओं के कमरे में अलग अलग टीवी होता है, लेकिन उन्हें वो टीवी देखने में मज़ा नहीं आता। वो सभी कुछ न कुछ मिस करती हैं। अगले दिन सरला अपने कमरे में होती है और उसे हॉल से चिल्लाने की आवाज़ आती है। वो जल्दी से बाहर आती है। अरे, अब क्यों लड़ रही हो तुम सब? अब तो तुम सबका अलग अलग टीवी है। नहीं माँ जी, हमें अब अपनी अपनी पसंद का टीवी 20 मिनट से ज़्यादा देखने की आदत नहीं है और बिना झगड़ा किए तो बिल्कुल नहीं। इसीलिए अब हम इसी टीवी पर देखेंगे, लेकिन सबसे पहले मेरी मर्ज़ी का चलेगा। नहीं, मेरी। नहीं, मैं अपनी पसंद का देखूँगी। तो मैं कौन सा सबकी शक्लें देखने आई हूँ? मैं देखूँगी अपनी मर्ज़ी का। अरे तो ये सब तुम मेरा इतना खर्चा करवाने से पहले बता देती। लेकिन उन चारों को आपस में लड़ने से फुर्सत ही कहाँ थी, जो वो सरला की बात सुनती। सरला बेचारी एक हाथ में रिमोट और एक हाथ अपने सर पर रखकर सोफे पर बैठ जाती है और उसकी चारों बहुएँ अभी भी लड़ने में लगी हुई थी।
दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो like, share, comments and subscribe ज़रूर करें। Thanks for watching.